शाह जी ने यहां मेटिक बुला के होम डिपार्टमेंट में ये सब दुनों जो हैं दुनों माफ कर दिया अभेंस में रख दिया हैं और जब तक ये आल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स्ट मेटिक नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होगे आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी जुर्माना होगा आपकी चिंता नहीं बलकी हमारी चिंता है आप हमारे परिवार का एक सदस्य है और मालक है तो चालक है चालक है तो मालक है ये चिंता का संग्यान एमटीसी ने अपनी जिम्मेदारी को समत्य हुए सई वक्त पर 28 डिसंबर को ही प्रधान मंत्री जी और अमिज शाजी को पत्र लिखकर इसमें क्यार नुकसान हो सकता है और ये लागू होगा तो क्यार नुकसान होगा किस तरह देश प्रभावित होगा ये चिंता हमने व्यक्त करा दी थी लेकिन अक्सर देखा जाता है कि सरकार समय पर संग्यान नहीं लेती है वही हुआ जो चिंता हमें थी जो डर था जो भै था वो एक तारिक से दिखने लगा और आपकी चिंता हम दिल्ली में भारत सरकार पर पास लेके आये हैं आज हमें साथ बजे ग्रे मंतराले ग्रे सचीव बल्ला जी के अध्यक्ष्टा में उच्छ तर्य एम टीसी के पदिकारियों से मिटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें ये खुशी है कि 106 इन ब्रैकेट दो में जो 10 साल की सजा ह और जुर्माना है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है और हम आपको पूरा अस्वाशन दिलाते हैं कि ये कानून लागू नहीं होने देंगे आपको कोई चिंता करने की जुरत नहीं है जो भी निरने होगा आपकी चिंता ह अगने बार बार मैं भारशरकार के पास लेके आ रहे हैं लेके आएंगे आपको एक बार प्रसूचित कर ले नोपकरे कानून अभी लागू नहीं हैै और हम आपको आश्वाशन दिलाते हैं कि आगे भी हम आप ये कानून लागू नहीं होने देंगे, अगर ये कानून लागू होगा तो हमारी डेड़ बोड़ी के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा तो ये कानून लागू कर पाएगी. हम आपसे अपील करते हैं कि आपकी चίνता जो मन्शा थी उसका हल निकल चुका है आपसे अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए अपने वहन बिना कोई डर के चलाईए हम पूरी टीम आपके लिए 24 बटा 7, 365 दिन हाजिर हैं आपसे एक पर फिर अपील करते हैं कि अपने वहनों पर आईए और वहन चलाईए और आपकी चिंताएं दूर हुई हैं बहुत-बहुत धन्यवाद बाल पलकीर सिंग चेर्मेन कोर कमेटी और इंडिया मोटर ट्रांस्पूर्ट कॉंग्रेस तरफ से स्ट्राइक ओवर है आप यही अपको में देखिए मैं देख के लिए बहुत खत्रा पैदा करता है और ऑफिशली हम परिवार का सदस्य हैं यह कानून का विरोध करते थे उनके साथ में खड़े थे हम कंस्ट्रक्टिव डैलोग में विश्वाश रखते हैं और कंस्ट्रक्टिव डैलोग के माध्यम से इसका हल निकला है जो आपको हमन मिटिंग हुई है और हम स्पष्ट करना जाते हैं यह सरकार की मैं बोल रहा हूं जो सरकार ने अपनी स्टेट्मेंट दी है मीडिया में दिया और प्रेस लीस थोड़े ही समय में सब लेंग्वेज में आपके पास आ जाएगी उन्होंने स्पष्टी स्पष्ट कर दिया कि 10 206 दो 10 साल की सहया जुर्माना का कानून लागू नहीं है और इसे आगे हम चर्चा करेंगे और हमें आश्वाशन दिया है और यह हम भी उनसे अशौट कर क्या है कि कानून आगे भी लागू नहीं होगा एक प्रकरिया है देखिये सुनिये बात यह देखिये मेरी बात सुनिये वो आज चर्चा का विशे नहीं है आज चर्चा का विशे यह था जो अंगार लगी है उसे कैसे बुजाना है सुनिये मेरी बात उसमें हम नहीं जाना चाहते आप अलग से प्रेस कॉंफरेंस कर लीजिए जो जो आप की डेट में लागू नहीं है और आगे भी लागू नहीं होते हैं कि कि अ कि अ